हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग, नमस्कार। 29 अगस्त 2021 और आज के The Hindu Newspaper को हम लोग डिस्कस करेंगे, एनालिसिस करेंगे। आप इसके Pdf को डाउनलोड कर सकते हैं Telegram से, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, या सीधा Parivartan IAS Academy Telegram पर लिखकर भी आप लोग सर्च कर सकते हैं। सबसे पहले बात करेंगे, टाइटल दिया गया है amid visa cancellation uncertainty haunts 1500 Afghan ICCR scholar, यानी ऐसे अफगानिस्तान के स्टूडेंट जो भारत के अंदर स्कॉलरशिप के बेसिस पे पढ़ रहे हैं और लगातार हम देख रहे हैं कि वीज़ा कैंसिलेशन की जो न्यूज़ है उस कॉन्टेक्स्ट में इन स्टूडेंट्स के मन में एक अनसर्टेनिटीज है कि क्या उनका उनके वीज़ा को एक्सटेंड किया जाएगा और क्या उनको वापस अफगानिस्तान के अंदर जाना पड़ेगा। इनके अलावा मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर ने होम मिनिस्ट्री को लिखा कि इस बारे में क्लैरिफिकेशन जो वो दी जानी चाहिए। यहाँ पर ही अफगानिस्तान के एम्बेसडर आपको देखने को मिलेंगे। हालांकि अफगानिस्तान में अलग सरकार बन गई है, लेकिन फिर भी ये भारत में अभी एम्बेसडर के रूप में काम कर रहे हैं। इनके अलावा आईसीसीआर बेसिकली क्या है, Indian council of culture relation है, जो, जो एक तरीके से स्कॉलरशिप ऑफर करता है और भारत की मेजर यूनिवर्सिटी जैसे जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी में पढ़ने के लिए 2005 में मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर की तरफ से एक प्रोग्राम लॉन्च किया गया था, जिसमें बहुत सारे बच्चे जो थे वो एजुकेशन प्राप्त कर सकते हैं और उसमें स्कॉलरशिप जो है वो गवर्नमेंट के द्वारा प्रोवाइड की जाती है। तो इसी कॉन्टेक्स्ट में जो स्टूडेंट अफगानिस्तान के भारत के अंदर रहते हैं, या तो उनकी डिग्री कंप्लीट हो चुकी है या उनकी डिग्री एक तरीके से अ, अभी स्टार्ट होगी, उस कॉन्टेक्स्ट में क्या उनके वीज़ा को एक्सटेंड किया जाएगा। इनके अलावा आप देखेंगे बहुत सारे वीज़ाज को कैंसिल किए गए और रिसेंटली एक न्यूज़ भी आई थी कि all type of visas are cancellation और फ्रेश वीज़ा जो वो रिलीज़ किए जाएंगे। ये एक इन्फॉर्मेशन थी। तो ये कहीं ना कहीं इन स्टूडेंट्स के मन में भी एक क्वेश्चन रेज करता है कि आप लोगों की सर्टेनिटी या एक तरीके से जो कन्फ्यूजन है उसको कैसे दूर किया जाएगा। इसी कॉन्टेक्स्ट में एम्बेसडर से मिले और एम्बेसडर के बाद भारत की तरफ से यानी मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर की तरफ से मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर को लिखा गया कि इमीडिएटली इस बारे में हमें क्या करना है क्या नहीं करना वो आप बताएंगे। तो एक कन्फ्यूजन भी है बच्चों के मन में। दूसरा, यहाँ पर इन बच्चों को ये लगता है कि अगर वो अफगानिस्तानी सिचुएशन के अंदर वापस जाएंगे तो उनको वहाँ पर मार दिया जाएगा। तालिबान जो है, तालिबान के पास डेटा है और वो कभी भी नहीं चाहेगा कि इस तरीके से आ, कोई नागरिक या उनके ही नागरिक जो कहीं ना कहीं उनको कंसर्न है कि डोर टू डोर जो सर्चिंग हो रही है ये प्रॉब्लम क्रिएट करेगा। दूसरा, इन बच्चों को ये भी लगता है कि हमने जो एजुकेशन प्राप्त करी है भारत के अंदर, इसका कोई यूटिलाइजेशन नहीं होगा अगर हम वापस अफगानिस्तान के अंदर जाते हैं इस सिचुएशन के अंदर, राइट। इनके अलावा अफगानिस्तान के अंदर फॉर्मर भारत के जो एम्बेसडर रहे हैं उन्होंने ये बोला कि education, medical and trade relation जो है वो इंटैक्ट रहने चाहिए भारत और अफगानिस्तान के बीच में, क्योंकि ये दोनों के रिलेशन को, बायलैटरल रिलेशन को कहीं ना कहीं सपोर्ट करता है। लेकिन अफगानिस्तान में अब सिचुएशन थोड़ी डिफरेंट है, क्योंकि अफगानिस्तान में इस टाइम पे सरकार कोई नहीं है, लेकिन तालिबान ने पावर कैप्चर करी है, कह सकते हैं कैपिटल या प्रेसिडेंशियल पैलेस को कैप्चर किया है और भारत सरकार अभी वेट एंड वॉच की पॉलिसी में है कि अफगानिस्तान को लेकर क्या फॉरेन पॉलिसी हो सकती है। तो इसको लेकर मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर की तरफ से, विदेश मंत्रालय की तरफ से क्लैरिफिकेशन भी दिया गया है।
इसके बाद सेकंड इन्फॉर्मेशन है India brought back people holy books from Afghanistan, और ये स्टेटमेंट दी गई भारत के प्रधानमंत्री द्वारा। यहाँ पर मेन थीम क्या है, जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था 1919 को, 13 अप्रैल 1919 को। उसके कॉन्टेक्स्ट में एक मेमोरियल बनाया गया था, तो उसको रिनोवेट किया गया। रिनोवेट का मतलब क्या होता है कि जैसे आ, कोई मेमोरियल या कोई जिसको नुकसान पहुंच जाता है एक टाइम के बाद, तो उसको फिर से सही किया गया है ना, जैसे मकान मरम्मत आप बोल सकते हैं, हिंदी में एक वर्ड यूज़ कर सकते हैं। तो इसी तरीके से यहाँ पर इनको रिनोवेट किया गया मेमोरियल को। 13 अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस को जो घटना हुई थी, जहाँ पर बड़ी संख्या में लोगों की हत्या कर दी गई थी, जो कि पीसफुली एक तरीके से गैदर हुए थे, उनको 144 के बारे में इंफॉर्मेशन नहीं थी। और उस कॉन्टेक्स्ट में माना जाता है कि हमारे दुनिया के इतिहास में या सदी का सबसे खतरनाक या सबसे घृणित कार्य के रूप में कंसिडरेशन किया जाता है उस एक्टिविटीज़ को। इसी कॉन्टेक्स्ट में अगर आप देखेंगे तो कई सारी चीज़ों के बारे में बताया गया। रिकॉलिंग करने को लेकर अगले साल 2022 में भारत अपने 75 ईयर कंप्लीट करने जा रहा है आज़ादी के, और इस कॉन्टेक्स्ट में भारत के इतिहास में उन घटनाओं का, या ये कह सकते हैं कि भारत के इतिहास में जिन लोगों ने भी शहादत दी, शहीदी दी, उन लोगों को रिमेंबर के लिए इस तरह के मेमोरियल अपने आप में इंपॉर्टेंट है। इनके अलावा गवर्नमेंट की तरफ से ये भी बोला गया कि ट्राइबल मूवमेंट जो रहा है भारत के स्वतंत्रता संग्राम के अंदर या इंडियन इंडिपेंडेंस स्ट्रगल के अंदर जो ट्राइबल मूवमेंट्स रहे हैं उनको रिकॉल करने को लेकर भी या उनके रोल को बहुत ज़्यादा हाईलाइट नहीं किया जाता, तो उस कॉन्टेक्स्ट में गवर्नमेंट प्लानिंग कर रही है कि 9 म्यूजियम जो है पूरे देश के अंदर सेटअप किए जाएंगे और हाईलाइट किया जाएगा ट्राइबल कम्युनिटीज़ का कितना इंपॉर्टेंट रोल रहा है फ्रीडम मूवमेंट के अंदर। तो ये कुछ छोटी-छोटी इन्फॉर्मेशन है। इसके बाद आप आ जाइए पेज नंबर 6 पर। पेज नंबर 6 पे लास्ट में आप देखेंगे why are hydro power project is the in the Himalayan risky, यानी हिमालयन के अंदर जो हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट है ये रिस्की क्यों? हाइड्रो पावर का एक सिंपल सा मतलब है जल के द्वारा पावर जनरेशन करना, ठीक है। तो ये रिस्की क्यों है? रिसेंटली एनवायरनमेंट मिनिस्ट्री की तरफ से सुप्रीम कोर्ट के अंदर बोला गया कि 7 हाइडल प्रोजेक्ट जो इस एरिया के अंदर उनको परमिशन दी गई है। ये फोटोग्राफ है 2021 का, फरवरी 2021 का। तपोवन प्रोजेक्ट जो है वो वास्ट हो गया था फ्लड के थ्रू। यहाँ पर आप देखेंगे इसकी एक तरीके से क्लाउड बर्स्ट होना या लेक बर्स्ट हो जाना, उसके बाद एकदम से पानी तेज़ी से आया और इस पूरे प्रोजेक्ट को यहाँ से उड़ा दिया या कह सकते हैं ख़त्म कर दिया। यहाँ पे ये आप गायब जैसा आपको देखने को मिलेगा, मेजर नुकसान आपको इस पूरे प्रोजेक्ट में देखने को मिलेगा। एनवायरनमेंट मिनिस्ट्री ने एफिडेविट प्लेसेस के अंदर, सॉरी एफिडेविट के अंदर एक सुप्रीम कोर्ट के अंदर ये बताया कि उन्होंने कुछ प्रोजेक्ट्स को परमिशन दी है और हाइड्रो इलेक्ट्रिकल पावर प्रोजेक्ट जो उनको परमिशन दी गई जो कि वेरियस स्टेजेस के अंदर है कंस्ट्रक्शन के। इनके अलावा अगर आप देखेंगे इनमें से एक 512 मेगावाट का तपोवन विष्णुगढ़ प्रोजेक्ट भी था जोशीमठ, जोशीमठ उत्तराखंड के अंदर, जो कि फरवरी में फ्लड आई थी उसकी वजह से डैमेज हुआ था, राइट। अब बात करते हैं हाइडल प्रोजेक्ट की हिस्ट्री क्या है। केदारनाथ फ्लड हुई थी 2013 के अंदर, जहां पर लगभग 5000 लोगों की डेथ हो गई थी। सुप्रीम कोर्ट ने वहां उसके बाद कई सारे जो हाइड्रो इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट है उत्तराखंड के अंदर उनको रोक दिया था। इसके बाद एक 17 मेंबर की एक्सपर्ट कमेटी बनती है रवि चोपड़ा की लीडरशिप के अंदर। उन्होंने एग्जामिन किया और 25 इस तरह के प्रपोज हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट को जो है अलकनंदा और भागीरथी बेसिन में इनको एनालिसिस किया गया और इसमें माना गया कि इरिवर्सिबल इम्पैक्ट इनका है इकोलॉजी पर। इसके बाद सिक्स प्राइवेट प्रोजेक्ट डेवलपर्स को परमिशन दी गई, उनको बोला गया कि पहले से अप्रूवल है कंस्ट्रक्शन को लेकर केदारनाथ ट्रेजिडी से पहले। सुप्रीम कोर्ट ने अपनी नई कमेटी बनाई इस केस को एग्जामिन करने के लिए विनोद तारे की लीडरशिप में, जो कि इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी से बिलोंग करते हैं। उन्होंने ये बोला कि एनवायरनमेंट प्रोजेक्ट जो होगा उनका सिग्निफिकेंट एनवायरनमेंट इम्पैक्ट है। इसके बाद 2015 में फिर से एक कमेटी बनती है मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरनमेंट की तरफ से, जिसको लेड किया गया बीपी दा, बीपी दास द्वारा। उन्होंने बोला कि डेफिनेटली ये जो प्रोजेक्ट है इन आ, को कुछ मॉडिफिकेशन के साथ एक्सेप्ट किया गया। इसके बाद वाटर रिसोर्स मिनिस्ट्री जो है लेड की गई उमा भारती जी द्वारा। तो उन्होंने कंटिन्यू ये अपोज किया कि हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट नहीं होने चाहिए गंगा पर, और इसी चीज़ को लेकर minimum level of water flow बना रहे, इस, इसको इंश्योर करने को लेकर उन्होंने लगातार विरोध भी किया। यह कह सकते हैं कि फेवर में वोट नहीं किया या सपोर्ट नहीं किया। इस पूरे कॉन्टेक्स्ट के बाद अब इशू क्या है, चैलेंजेस क्या है। चैलेंजेस डेफिनेटली यहाँ पर ये माना जाता है कि क्योंकि पूरा का पूरा हिमालयन रीजन जो है फ्रेजाइल माना जाता है। ग्लेशियर ग्लोबल वार्मिंग की वजह से ग्लेशियर मेल्ट हो रहे हैं। ग्लेशियर जो है लगातार, या तो आपने लगातार देखा होगा क्लाउड बर्स्टिंग की सिचुएशन हो, ग्लेशियर लेक्स का बनना हो, और वहाँ पर हैवी रेनफॉल होना हो, एवलांचेज होना, इस तरह की एक्टिविटीज़ जो बोल सकते हैं इकोलॉजिकल एक्टिविटीज़ जो आपको इस पर्टिकुलर रीजन के अंदर देखने को मिलते हैं। लेकिन इस कन्फ्लिक्ट को कैसे रिजोल्व किया जा सकता है? उत्तराखंड सरकार ये बोल रही है कि हम हर साल 1000 करोड़ रुपए एनुअली परचेज करते हैं इलेक्ट्रिसिटी को, और ये हमारे कह सकते हैं कि इकोनॉमी पर या फाइनेंशियल स्ट्रेस जो है वो क्रिएट करता है। लेकिन इकोलॉजिकली डैमेज कहीं ना कहीं ये करता है एक तरीके से। अगर आप हाइड्रो इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रिकल प्रोजेक्ट को आप देखेंगे और उस रीजन के अंदर क्या जिसमें लगातार इकोलॉजिकली सेंसिटिव एरिया है, फ्रेजाइल एरिया, और उसके रिजल्ट हम देखते हैं, चाहे क्लाउड बर्स्ट हो या वहाँ पर एवलांचीज हो, हैवी रेनफॉल हो, फ्लड हो, इस तरह की चीज़ों को लेकर अर्थक्वेक भी एक ऐसा ही एक इवेंट है जो इसकी वजह से कहीं ना कहीं और ज़्यादा चैलेंज होता है। तो क्या आने वाले टाइम में सोलर पावर के थ्रू जो है इस पूरे इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट को प्रायोरिटी दी जा सकती है, ये कुछ ओपिनियन है। हालांकि कुछ जो आप देखेंगे एनवायरमेंटलिस्ट है वो ये मानते हैं कि इनके एक तरीके से एनवायरनमेंट को कहीं ना कहीं हम लोग जो है वो ध्यान ज़रूर रखें, बट डेवलपमेंट रिलेटेड प्रोजेक्ट जो उनको कंटिन्यू करना पड़ेगा। सस्टेनेबल डेवलपमेंट एक वर्ड यूज़ किया जाता है, सतत विकास, जिसमें दोनों के बीच में बैलेंस किया जाए, यानी डेवलपमेंट भी हो और इकोलॉजी को या एनवायरनमेंट को कोई नुकसान ना हो, इस बात का इंश्योर किया जाए। तो ये एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन थी पेज नंबर छः पे।
इसके बाद पेज नंबर सेवन पे अगर हम बात करें तो एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन है, यहाँ पर दो छोटी सी इन्फॉर्मेशन आपको देखने को मिलेगी। पहला यहाँ पर देखेंगे इसरो जो लॉन्च करने वाला गगनयान मिशन, यानी एक, एक तरीके से मैन मिशन जो भारत के नागरिकों को स्पेस के अंदर ले जाने का काम करे गगनयान मिशन, तो इसका एक डेमो मॉडल जो है उसको ट्रायल किया जा रहा है। इसको बोला जाता है सिस्टम डेमोन्स्ट्रेशन मॉडल को, राइट। इसी से रिलेटेड एक और न्यूज़ है, यहाँ पर ये ध्यान रखना, महेंद्रगिरी हिल्स से जो है ये एक तरीके से कहीं ना कहीं यूज़ किया गया, टेस्ट किया गया। इसके बाद सेकेंड इन्फॉर्मेशन इसी से रिलेटेड है गगनयान मिशन को लेकर, और इंडिया रशिया कैसे दोनों इस पर्टिकुलर मिशन को लेकर सपोर्ट करें। इंडियन पायलट जो है वो भारत वापस आए और वो वापस रशिया के अंदर जाएंगे किस चीज़ को लेकर, यानी स्पेस सूट्स को बनाए जाएंगे। स्पेस सूट्स का बेसिक पर्पज़ क्या होता है, स्पेस सूट जो प्रोटेक्ट करते हैं एस्ट्रोनॉट्स को एक्सट्रीम टेम्परेचर और वैक्यूम से। तो इसी कॉन्टेक्स्ट में भारत और रशिया कोऑपरेशन कर रहे हैं गगनयान मिशन के अंदर, और गगनयान मिशन में इंडिया के मिशन को सपोर्ट करने को लेकर रशिया का जो इंस्टीट्यूट है वो स्पेस सूट जो बनाएंगे ताकि एक्सट्रीम सिचुएशन को जो है वो एक्यूम जो एक तरीके एक्सट्रीम वेदर कंडीशन उसको फेस कर सके। इनके अलावा यहाँ पर आप देखेंगे दोनों भारत और रशिया, चाहे स्पेस टेक्नोलॉजी हो, न्यूक्लियर पावर हो, इनके अंदर कोऑपरेशन करते हैं, बातचीत करते हैं। और भारत की तरफ से अगर आप देखेंगे इंडिया के जो एस्ट्रोनॉट्स हैं गगनयान को लेकर ये ट्रैवल करते हैं, इंडिया के एस्ट्रोनॉट जो गगनयान के थ्रू जाएंगे स्पेस के अंदर, उनको लेकर जो टेक्नोलॉजी की रिक्वायरमेंट है या ट्रेनिंग की रिक्वायरमेंट उसमें रशिया मदद कर रहा है। तो ये कुछ छोटी छोटी इन्फॉर्मेशन आपको देखने को मिलेगी, भारत और रशिया के रिलेशनशिप को लेकर भी हो सकता है। गगनयान मिशन बहुत इंपॉर्टेंट है, 2022 तो जो भारत का मिशन है आज़ादी के 75 साल पूरे हो जाएंगे, उस कॉन्टेक्स्ट में जो ट्रेनिंग और उसके लिए एक तरीके से इक्विपमेंट्स की रिक्वायरमेंट, टेक्नोलॉजी की रिक्वायरमेंट है, उस कॉन्टेक्स्ट में रशियन स्पेस एजेंसी या रशिया के इंस्टीट्यूशन जो है भारत और भारत के इसरो और भारत सरकार इन चीज़ों को जो है वो सपोर्ट करें। तो इसी कॉन्टेक्स्ट में पायलट्स को ट्रेनिंग दी जा रही है, उनको सपोर्ट किया जा रहा है रशिया के द्वारा, ठीक है। तो ये छोटी छोटी इन्फॉर्मेशन ध्यान रख, गगनयान मिशन बहुत इंपॉर्टेंट है मेंस के लिए भी और प्रीलिम्स के लिए भी। इसके बाद पेज नंबर एट पे हम बात करेंगे। सबसे पहले आपने देखा होगा एक वैक्सीन जो अप्रूवल दी गई थी, जाइडस कैडिला की वैक्सीन थी ट्वेल्व प्लस एज को लेकर, और ये भारत की पहली डीएनए बेस्ड वैक्सीन थी। और इसमें इंटरेस्टिंग चीज़ ये थी क्योंकि ट्वेल्व प्लस है, यानी बारह साल से ऊपर के बच्चों को दी जा सकती है। तो इस कॉन्टेक्स्ट में इस वैक्सीनेशन के बारे में स्पेशल क्या है या अलग वैक्सीन कैसे, पहली तो डीएनए बेस्ड वैक्सीन है, ये अपने आप में यूनिक है। दूसरी नीडल फ्री वैक्सीन कंसीडर किया जाता है। प्लाज्मिड डीएनए वैक्सीन को माना जाता है जाइडस कैडिला की जो वैक्सीन है ये सेफ एंड इफेक्टिव है। एक इंटरव्यू दिया गया है एन के अरोड़ा साहब का, इन, इन्होंने कई सारे क्वेश्चन के बारे में बात करी है, लेकिन हम लोग मेनली फोकस करेंगे ये वैक्सीन डिफरेंट क्यों है। अगर आप इस वैक्सीन वैक्सीनेशन के बारे में देखेंगे तो ये थ्री डोज वैक्सीन है, राइट। और दूसरी कोविड नाइन्टीन वैक्सीन के अगर आप कंपेयर करेंगे तो national COVID nineteen task force के मेंबर जो है ये कहीं पर भी जो है वो आपको अगर आप देखेंगे हो सकता है कि इसकी एफिकेसी जो है वो कम हो, लेकिन डीएनए बेस्ड वैक्सीन होना, थ्री डोज वैक्सीन होना, ये अपने आप में इसका इंपॉर्टेंट रोल जो है वो प्ले करती है। अगर आप इसमें देखेंगे how is Zydus Cadila, Zydus Cadila की जो वैक्सीन है डिफरेंट कैसे दूसरी M R N A based vaccine पर। अगर आपने 2020-21 में साइंस एंड टेक्नोलॉजी के कुछ वर्ड्स देखे हों तो इसमें कई सारे ऐसे वर्ड्स आपको ज़रूर देखने को मिलेंगे, जैसे जीनोम टेक्नोलॉजी क्या है, लगातार यूज़ हो रहा है वर्ड, दूसरा M R N A vaccine क्या है, और थर्ड जो है डीएनए बेस्ड वैक्सीन क्या है। इनके बारे में ज़रूर पढ़ना, क्योंकि UPSC में साइंस, साइंस के बजाय साइंस एंड टेक्नोलॉजी को ज़्यादा प्रायोरिटी दी जाती है और इस तरह के क्वेश्चन पहले ही पूछे गए हैं, आगे अभी पूछे जा सकते हैं। 2020 में भी जैसे आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, ब्लॉकचेन, बहुत सारे सवाल हुए थे और आने वाले टाइम में भी पॉसिबिलिटीज़ है। तो एमआरएनए वैक्सीन जो होगी, दूसरी वैक्सीन जैसे कोवैक्सीन, कोविशील्ड, ये सारी की सारी वैक्सीन जो होगी वो डिफरेंट है, लेकिन ये आपको डिफरेंट देखने को मिलेगी। दुनिया की पहली प्लाज्मिड डीएनए वैक्सीन है, ह्यूमन यूज़ के लिए अप्रूवल करी गई है। डीएनए यानी डीऑक्सीराइबोन्यूक्लिक एसिड, ये कंटेन करता है genetic code of various component of an organism, या एक तरीके से डीएनए बेसिकली क्या है कि एक पर्टिकुलर कोड टाइप में होता है जो एनालिसिस करता है पर्टिकुलर स्ट्रक्चर क्या होता है एक बॉडी का या उसके किसी एक तरीके से हमारे बॉडी पार्ट्स का, राइट। इसके अलावा एक वैक्सीन जो है ये पार्ट है क्योंकि कोविड नाइन्टीन वायरस से हेल्प करती है उसको प्रोटेक्ट करने में और एंटर करती है सेल के अंदर, जो कि डिजीज़ को कहीं ना कहीं जो कोविड नाइन्टीन की वजह से जो डैमेज करता है, नुकसान कराता है। ये वैक्सीन जो है ह्यूमन बॉडी के अंदर जब इंजेक्ट की जाती है तो particular part of the virus जो है उसको कहीं ना कहीं स्टिमुलेट करती है और इम्यून सिस्टम को के, के अंदर जो है एंटीबॉडी को जनरेट करती है और टी सेल जो है वो इम्यूनिटी हासिल करती है अगेंस्ट द वायरस. तो ये कुछ छोटी-छोटी इन्फॉर्मेशन आपको पर्टिकुलर इस पेज पे, पेज नंबर 8 पर देखने को मिलेगी, इनको आप ध्यान रखना। इसके बाद पेज नंबर 9 World Affairs के बारे में जो न्यूज़ दी गई है वो आपको देखनी है। पहला अगर आप देखेंगे लगातार World Affairs में जो एक चीज़ कंटिन्यू है वो है अफगानिस्तान, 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 वो कंटिन्यू है। तो इसमें कुछ नई अपडेशन नहीं है, जैसे यूएस ड्रोन ने स्ट्राइक किया इस्लामिक स्टेट के कुछ टारगेट्स को अफगानिस्तान के अंदर। इसके अलावा अगर आप इसमें कुछ नई चीज़ें अगर World Affairs में देखेंगे तो राइट हैंड साइड आप देखेंगे यूनाइटेड स्टेट के गल्फ कोस्ट के अंदर हरिकेन, यानी आपने कई सारे ऐसे डिजास्टर देखने को मिले, जैसे भारत के अंदर साइक्लोन होता है तो इसी तरीके से यूएसए की तरफ हरिकेन, ये जैसे ऑस्ट्रेलिया में विली विली जैसे इस तरह के इवेंट होते हैं, ये एक्सट्रीम आप इवेंट्स आप बोल सकते हैं जिसकी वजह से, और इसकी स्पीड आप देखिए two to five kilometre per hour है। और क्या इस तरह के event climate change, global warming से डायरेक्टली लिंक है, इसको लेकर एक क्वेश्चनिंग हो सकती है। इसके अलावा यहाँ पर अफगानिस्तान को लेकर, सॉरी वेस्टर्न एशिया की एक समिट हुई फ्रांस और इराक के बीच में, उन्होंने डिस्कशन किया गया कि कि कैसे इस्लामिक स्टेट जो है पूरे वेस्टर्न रीजन को, वेस्टर्न एशिया को डिस्टर्ब कर सकता है। तो वार्न किया फ्रेंच प्रेसिडेंट एमनुअल मैक्रोन ने। फ्रांस अगर आप देखेंगे पूरे 2020-21 में पिछले कुछ सालों में वो कंट्री जो लगातार, या आप कई ऐसे ऐसे स्टेप भी लिए हैं जो एक्सट्रीम स्टेप भी माना जाता है, कुछ लोग उसका विरोध भी करते हैं और ख़ासकर टेररिज्म के अगेंस्ट काफ़ी ज़्यादा एक्टिव यहाँ पर इन्होंने एक तरीके से रोल प्ले किया है। इराक वो कंट्री जो लगातार नेगोशिएशन का काम कर रही ईरान और सऊदी अरबिया के बीच में, क्योंकि सऊदी अरबिया और ईरान के बीच में कुछ कंसर्न है। सिया सुन्नी का तो एक कंसेप्ट है ही, दूसरा इनके बायलैटरल रिलेशन अच्छे नहीं है, तो इस कॉन्टेक्स्ट में इराक एक मीडिएटर का काम कर रहा है, मध्यस्थता का काम कर रहा है दोनों के कॉन्टेक्स्ट में। इसके अलावा नाइजीरिया में बहुत सारे बच्चों को जो किडनैप कर लिया जाता है और उसको बाद में रिलीज़ किया जाता है। नाइजीरिया भी कंटिन्यू एक कंट्री है जो न्यूज़ में रहती है। तो नाइजीरिया के कॉन्टेक्स्ट में क्वेश्चन आप लोगों से है, आपको नीचे कमेंट करना है कि नाइजीरिया जो है किस कॉन्टिनेंट के अंदर है, नाइजीरिया की कैपिटल क्या है और नाइजीरिया किन किन कंट्री से अपनी बाउंड्री शेयर करती है, ये आपको नीचे कमेंट करना है। ठीक है, तो World Affairs से कोई स्पेसिफिक न्यूज़ नहीं है एग्जाम पर्सपेक्टिव से, जस्ट एक स्टोरी टाइप में जो डे टू डे न्यूज़ होती है उस तरह की न्यूज़ है। इसके बाद ये वाला पेज काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसमें एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन हम लोगों को पढ़नी है, वो है बीसीजी वैक्सीनेशन को लेकर। उससे पहले कुछ छोटी सी इन्फॉर्मेशन यहाँ पर आप देखेंगे। देखिए यहाँ पर आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को लेकर बताया गया है कि आर्कटिक ओशन के अंदर जो आइस लॉस हो रही है उसको प्रिडिक्ट कर सकता है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। आपको ये ध्यान रखना है, आर्कटिक काउंसिल 2021 में लगातार न्यूज़ में, क्योंकि आर्कटिक काउंसिल की मीटिंग हुई थी, एक मेजर डिसीजन वहां पर लिया गया था और रिसेंट में भी न्यूज़ में रहा था क्लाइमेट चेंज या उसके ग्लोबल वार्मिंग के इम्पैक्ट को लेकर। तो आप लोगों को सेकेंड क्वेश्चन कमेंट करना है, आर्कटिक काउंसिल की कंट्री कौन कौन सी, मेंबर कंट्री कौन कौन सी है और भारत क्या इसका मेंबर कंट्री है, ये आपको क्लैरिफिकेशन करना है। इंपॉर्टेंट समिट हुई थी, बहुत इंपॉर्टेंट है, पहले भी पूछा जा चुका है, दो UPSC ने आर्कटिक काउंसिल के बारे में फिर से पूछे जाने की पॉसिबिलिटी जो है वो है। इस पेज में जो सबसे इंपॉर्टेंट है वो है बीसीजी वैक्सीन के 100 ईयर कंप्लीट हुए हैं और स्टिल काउंटिंग, यानी 100 ईयर कंप्लीट और स्टिल काउंटिंग करके मेंशन किया गया। बीसीजी वायरस, सॉरी वायरस नहीं वैक्सीन, ये कुछ ज्योग्राफिकल लोकेशन के अंदर अच्छा काम करते हैं और कई जगह पर अच्छा काम नहीं कर पाती, वो क्या रीजन, इन सारी चीज़ों को पढ़ेंगे। तो बीसीजी वैक्सीन बेसिकली क्या है और कैसे इंपॉर्टेंट इसका रोल है। अगर आप देखेंगे एक शताब्दी कंप्लीट होने को आ गई है जब इस वैक्सीन की डिस्कवरी करी गई थी और पहली सिग्निफिकेंट माना जाता है कि बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया ह्यूमन हेल्थ के अंदर। The first use of BCG, BCG basically क्या है, बेसिलस कैलमेटे ग्वेरिन, यानी ये जो पर्सन, दो पर्सन उनके नेम पर ही बीसीजी वैक्सीन रखा, का नाम रखा गया था और ये प्रोटेक्ट करती है ट्यूबरक्लोसिस के अगेंस्ट, यानी ह्यूमन को सेव करेगी ट्यूब, ट्यूबरक्लोसिस के अगेंस्ट। और टीबी जो है वो एक तरीके से होता है माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरक्लोसिस की वजह से, और आप देखेंगे माइक्रोबैक्टीरिया जो फैमिली है इसकी वजह से लग, लग, इसमें 200 मेंबर है और बहुत सारे डिजीज़ जैसे टीबी है, लेप्रेसी है, ये कहीं ना कहीं इसकी वजह से होते हैं और ये ह्यूमंस को और वाइड रेंज ऑफ एनिमल्स को इम्पैक्ट करते हैं या उसको इफेक्ट करते हैं। ट्यूबरक्लोसिस में सबसे ख़राब सिचुएशन क्या होती है, क्योंकि ये लंग्स पर, फेफड़ों पर असर करता है, तो ये ज़्यादा प्रॉब्लमेटिक। इसके बाद यहाँ पर टीबी का इतिहास बताया गया कि ये लगभग 3000 साल पुराना डिजीज़ है और इससे पहले आप देखेंगे हिस्ट्री में small pox, leprosy, plague, cholera, इस तरह के डिजीज़ आपने ज़रूर देखे होंगे। इन डिजीज़ में से कईयों को कम कर दिया जाए, कईयों को ख़त्म भी कर दिया जा चुका, लेकिन टीबी की कॉन्टेक्स्ट में according to World Health Organization global TB report 10 million people जो है डेवलप किए टीबी इन 2019 के अंदर और 1.4 मिलियन डेथ हुई। इंडिया में टोटल नंबर ऑफ केसेस का 27% केसेस देखने को मिलेगा ट्यूबरक्लोसिस के मामले में, राइट। बीसीजी जो है डेवलप करेगी दो फ्रेंचमैन के द्वारा, अल्बर्ट कलमेटे और कैमिली ग्वेरिन के द्वारा। तो इनके नाम ध्यान रखना, 100 ईयर कंप्लीट हुआ है। डायरेक्टली क्वेश्चन पूछ भी सकते हैं बीसीजी वैक्सीनेशन को लेकर, क्योंकि वैक्सीन बहुत ज़्यादा न्यूज़ में है। जैसे, अ, 2020 में न्यूमोनिया के वैक्सीन को लेकर पूछ लिया था जब पूरा देश कोविड नाइन्टीन पढ़ रहा था, तो UPSC एक अलग स्विंग लेती है, अलग तरीके से चीज़ों को सोचती है। तो पहली बार इसका यूज़ हुआ था 1921 के अंदर और ये कुछ वैक्सीन पहले, हालांकि ये जो स्ट्रेन है ये, अ, कैटल की वजह से जो कहीं ना कहीं माइक्रोबैक्टीरियम बोविस की वजह से जो हुआ था उस कॉन्टेक्स्ट में यूज़ किया गया था। अब बात करेंगे सोल वैक्सीन। सोल वैक्सीन का मतलब है कि ट्यूबरक्लोसिस को लेकर ये एकमात्र ऐसी वैक्सीन आपको देखने को मिलेगी। और आप इसमें देखेंगे कि भारत के अंदर नेशनल टीबी कंट्रोल प्रोग्राम के अंदर 1962 के अंदर ये पार्ट बना था और 1948 के अंदर लिमिटेड स्केल पर इसका यूज जो वो इंट्रोड्यूस किया गया था। अब अगर आप इसकी एफिकेसी के बारे में बात करेंगे तो ये माना जाता है कि जो बीसीजी वैक्सीन है डेफिनेटली वो अच्छा काम कर रही है, लेकिन कुछ एरियाज़ के अंदर ये अच्छा काम नहीं कर पा रही। जैसे अगर कोई कंट्री, मान लेते हैं ये इक्वेटर है, ये यहाँ पर आपको लाइन दिख रही है, मान लेते हैं इक्वेटर की लाइन है, तो इससे ऊपर जितनी कंट्री है या इसके जस्ट नीचे जो कंट्रीज है, यानी जितना इक्वेटर से दूर जो कंट्रीज आती है वहाँ पर ये इसकी एफिकेसी, इसका इफेक्ट जो है वो अच्छा है। लेकिन जो इक्वेटर के आसपास कंट्री है यहाँ पर ये अच्छा असर नहीं कर रही। जैसे इंडिया, केनिया, मलावी, जहाँ पर टीबी का बर्डन ज़्यादा है वहाँ पर ये अच्छा काम नहीं कर रही, ये कहीं ना कहीं कंसर्न है। इसको लेकर वेरियस सर्वे भी करवाए गए, वेरियस एनालिसिस भी करवाए गए। भारत में भी Indian Council of Medical Research है, National Institute for Research in Tuberculosis है, इन्होंने सर्वे करवाए गए। और इंडिया कमिटेड अपने आप को करता है कि 2025 तक हम एलिमिनेट करेंगे इस डिजीज़ को। इस गोल को अचीव करने के लिए ज़रूरी है कि बेटर डायग्नोस्टिक फैसिलिटीज़ हो और मोर इफेक्टिव वैक्सीनेशन की ज़रूरत है। हालांकि भारत में दूसरी वैक्सीनेशन भी क्लिनिकल ट्रायल में है, जैसे, अ, वी पी एम 1002 है। इसके अलावा माइको, माइक, माइकोबैक्टीरियम इंडिकस प्रा-, प्राणी करके एक वैक्सीन है, M I, M I P, ये भी कहीं ना कहीं यूज़ में है। और आने वाले टाइम में और ज़्यादा वैक्सीन डेवलप हो इस बात की लेकर कहीं ना कहीं प्रयास किए जा रहे हैं। देखिए, दो चीज़ें डिफरेंस आपको देखने को मिलेगी। पहली बात, कोविड नाइन्टीन का रिलेशन देखा गया कि जिन व्यक्तियों ने बीसीजी वैक्सीन जो है नेशनल पॉलिसी का जहां पर भी पार्ट है और जिनको पहले कोई मॉर्बिडिटी वहाँ पर आप पहले से कोई बीमार नहीं है तो कोविड नाइन्टीन केस में मोर्टिलिटी रेट यानी मृत्यु दर भी वहाँ पर कम देखने को मिलेगी और जहाँ पर ये वैक्सीनेशन पार्ट नहीं वहाँ पर आपको डेथ रेट ज़्यादा आपको देखने को मिलेगा। इसी कॉन्टेक्स्ट में आप देखेंगे कोविड नाइन्टीन को लेकर लगभग 18 महीने हुए हैं और इसको लेकर दुनिया भर में 17 वैक्सीन को अप्रूवल दिया गया इमरजेंसी यूज ऑथराइजेशन को लेकर। 97 वैक्सीन जो है वो क्लिनिकल ट्रायल के फेज़ पर है। लेकिन टीबी को लेकर डिस्कशन नहीं किया जाता, ट्यूबरक्लोसिस को लेकर डिस्कशन नहीं किया जाता और अभी तक केवल एक वैक्सीन को अप्रूवल दिया गया, बाकी क्लिनिकल ट्रायल के अंदर है। पूरी दुनिया की ये बात है। तो इसमें इंश्योर किया जाए कि और ज़्यादा वैक्सीनेशन को अप्रूवल दिया जाए, इसमें क्लिनिकल ट्रायल्स हो, एनालिसिस किया जाए, वो सारी चीज़ें इसमें होनी बहुत इंपॉर्टेंट, ताकि इसमें हंड्रेड ईयर जो हमने कंप्लीट किए, जो चीज़ें हमने हासिल करी है उसको कंटिन्यू किया जा सके, उसको और ज़्यादा इफेक्टिव, जैसे इक्वेटर के आसपास जो कंट्री ज़्यादा इफेक्टिव नहीं हो पा रही तो वहाँ पर और वैक्सीनेशन का अल्टरनेटर जो है वो हो। और 2025 तक भारत को अगर एलिमिनेट करना है तो इसको लेकर स्ट्रॉन्ग पॉलिसी जो है फॉलो करनी पड़ेगी। इसके बाद पेज नंबर 11 और पेज नंबर 11 पे जो मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक पूरे वीक में न्यूज़ में रहते हैं उनको री एनालिसिस किया जाता है। तो पहला यहाँ पर मेंशन एसेट मोनेटाइजेशन को लेकर। एसेट मोनेटाइजेशन एक टॉपिक जो पिछले एक वीक से न्यूज़ में, उसके बारे में डिटेल से पढ़ेंगे। उसके बाद यहाँ पर ओबीसी कैटेगरीज को लेकर जो क्रीमी लेयर का कंसेप्ट उसके बारे में फिर से बताया गया, तो रिपीट मोड पे, तो इसके बारे में ब्रीफ में हम लोग देखेंगे। सबसे पहले बात करेंगे यहाँ पर जो दिया गया है why is there a push for asset asset monetization, यानी एसेट मोनेटाइजेशन को लेकर लगातार बातचीत क्यों हो रही है। एसेट मोनेटाइजेशन बेसिकली क्या है, एसेट का मतलब होता है पूंजी या परिसंपत्ति आप बोल सकते हैं। मोनेटाइजेशन का मतलब है उसकी मॉनेटरी वैल्यू, यानी पैसे में उसकी वैल्यू को कंसिडर करना। मान लेते हैं कि ये एक हाईवे है, ये सरकार के अंदर है, अंडर है और इसको सरकार लीज पर दे देती है, राइट। तो इस पर लीज पर देने का मतलब क्या होता है कि कुछ साल के लिए एग्रीमेंट पर दिया, कुछ साल के लिए रेंट पे दे दिया मान लेते हैं, तो उसके बदले में जो पैसा सरकार को मिलेगा उसको उसका जो है वो यूज़ किया जाएगा इंफ्रास्ट्रक्चर को डेवलप करने में, जिसमें हाईवे है, रोड है, स्कूल है, बहुत सारे जो हो सकते हैं। इंफ्रास्ट्रक्चर की जो आप देखेंगे रेंज है वो बियॉन्ड एक तरीके से लिमिटेशन है। इसके अलावा यहाँ पर बात करते हैं कि गवर्नमेंट जो है एक्सपेक्ट कर रही है कि इस तरह के एसेट को, जैसे एयरपोर्ट्स है, रोड है, कोल माइंस है, होटल, इनको लीज पर देने से उनको पैसा मिलेगा और ये क्या इसकी वजह से इकोनॉमिक एक्टिविटी जो उसको बूस्टअप मिलेगा, ये कहने के डिस्कशन किया गया। तो यहाँ पर क्या स्टोरी सबसे पहले बताया गया कि पूरा इश्यू क्या है। तो मंडे को फाइनेंस मिनिस्टर निर्मला सीतारमण मैडम ने अनाउंस किया था नेशनल मोनेटाइजेशन पाइपलाइन। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि सरकार ये चाह रही है कि लगभग 5.96 लाख करोड़ रुपए गवर्नमेंट को मिलेंगे इसकी वजह से, और मैं मोनेटाइजेशन के अंदर जो है ये डेफिनेटली मदद करेगा किस चीज़ को लेकर, जो पब्लिक एसेट है जो यूज़ नहीं हो रही है या जहाँ पर सरकार को लगता है कि इनको लीज पर दे दी देना चाहिए। दो चीज़ें हैं, ध्यान रखिए, एक प्राइवेट किसी चीज़ को करना होता है, प्राइवेट इन द सेंस कि इसको बेच देना बोल सकते हैं प्राइवेट। दूसरा एक तरीका होता है डिसइन्वेस्टमेंट। डिसइन्वेस्टमेंट का मतलब होता है कि मान लेते हैं कि इस हाईवे में हंड्रेड परसेंट हिस्सा जो सरकार का है उसमें से दस परसेंट हिस्सा जो सरकार सेल कर देती है, इसको बोलते हैं डिसइन्वेस्टमेंट, यानी इन्वेस्ट करना या अपना हिस्सा जो है कम कर लेना। इसके बाद सरकार को लगता है कि मोनेटाइजेशन प्लान से सरकार को कैपिटल जो कैपिटल एक्सपेंडिचर पर खर्च कर सकते हैं। कैपिटल एक्सपेंडिचर का वर्ड जो यूज़ हो रहा है इसका मतलब ये होता है कि एक होता है रेवेन्यू एक्सपेंडिचर, एक होता है कैपिटल एक्सपेंडिचर। कैपिटल एक्सपेंडिचर का मतलब है लॉन्ग टर्म का जो खर्च होता है, जैसे हाईवे बनेगा तो उस पर लॉन्ग टर्म में खर्च भी होगा और यानी लॉन्ग टर्म के खर्च के लिए बेनिफिशियल को लेकर जो खर्च होते हैं उनको लेकर बोलते हैं कैपिटल एक्सपेंडिचर, राइट। तो इस तरह के जो प्रोजेक्ट हैं उनको कहीं ना कहीं फंडिंग करेगा और आने वाले चार साल में ये मदद करेगा सरकार को। सबसे पहले बात करेगी नेशनल मोनेटाइजेशन पाइपलाइन है क्या, तो एनएमपी जो है ये पब्लिक एसेट को लिस्ट करता है प्राइवेट इन्वेस्टर के कॉन्टेक्स्ट में। इनके अलावा केवल ब्राउन फील्ड एसेट को ही इसमें एक तरीके से यूज़ किया जा सकता है। ब्राउन फील्ड एसेट को ही इसमें जो ऑलरेडी ऑपरेशनल है उनको दिया जा सकता है लीज पर। ब्राउन फील्ड और ग्रीन फील्ड दो कंसेप्ट आपको देखने को मिलेंगे। ब्राउन फील्ड का मतलब क्या है कि कुछ वहाँ पर स्ट्रक्चर है उसको ही यूज़ किया जाएगा। ग्रीन फील्ड का मतलब है कि वहाँ पर कोई स्ट्रक्चर नहीं है, वो खड़ा एक तरीके से बनाया जाएगा या वहाँ पर केवल ज़मीन होगी, वहाँ पर उसके अलावा कुछ वहाँ पर नहीं होता। तो ये दोनों में डिफरेंस है। एक होता है जैसे रिनोवेट करना, पहले से कोई बिल्डिंग उसको यूज़ करना, एक वहाँ पर ज़मीन पे कोई बिल्डिंग नहीं है उसको बनाना, इस तरीके से आप कंसिडर कर सकते हैं, समझ सकते हैं इस पूरे कॉन्टेक्स्ट को। तो उनको लीज पर देना और उसके बाद जो सरकार को पैसा मिलेगा उसका यूज़ करना इंफ्रास्ट्रक्चर को डेवलप करने में। कैसे ये मदद करेगा इकोनॉमी को? डेफिनेट सी बात है कि अगर सरकार को अच्छा खासा पैसा मिलेगा तो जो लीज पर जो पैसा मिलेगा उसको नेशनल इंफ्रास्ट्रक्चर पाइपलाइन के लिए यूज़ किया जाएगा। और ये माना जाता है कि टोटल जो इंफ्रास्ट्रक्चर की जो कॉस्ट है उसका 14 परसेंट एसेट मोनेटाइजेशन के थ्रू गवर्नमेंट को मिल सकता है। और जब पूरे देश की इकोनॉमी जो है कोविड नाइन्टीन की वजह से कॉन्ट्रैक्शन फेस कर रही है या इकोनॉमिक रिकवरी की कोशिश कर रही है, उस कॉन्टेक्स्ट में ये जो पैसा, क्योंकि सरकार पर एक स्ट्रेस भी है, फाइनेंशियल स्ट्रेस, और स्टेट गवर्नमेंट को लेकर भी कंसर्न है कि स्टेट गवर्नमेंट लगातार चाह रही है कि भाई हमें फाइनेंशियल फ्रीडम दी जाए और ज़्यादा पैसा दिया जाए ताकि इकोनॉमी को पुश किया जाए, उस कॉन्टेक्स्ट में ये पैसा बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर सकता है। अब कोई चीज़ शुरू करोगे तो डेफिनेट सी बात है कुछ रिस्क भी है। रिस्क क्या है? पहला, कुछ पॉलिटिकल पार्टी को लगता है कि ये करप्शन को लीड करेगा और पॉलिट जो कॉरपोरेट हाउस गवर्नमेंट के क्लोज उनको बेनिफिट मिलेगा। दूसरा, यहाँ पर एक लीगल प्रॉब्लम्स भी हो सकती है कि जो लैंड आप लीज पर देंगे क्या उसका आउटकम होगा। और थर्ड, इकोनॉमी पर क्या ये जो डेवलपमेंट किया जाएगा इसमें कंज्यूमर पर आउटकम क्या होगा, ये कहीं ना कहीं कंसर्न है। इसके अलावा एक जो वर्ड यूज़ किया गया है अपॉर्चुनिटी कॉस्ट को, यानी ये जो एक्टिविटीज होगी क्या ये अपॉर्चुनिटी कॉस्ट के अगेंस्ट नहीं है, ये जो वर्ड यूज़ किया गया इसको ध्यान रखेंगे। अपॉर्चुनिटी कॉस्ट का मतलब क्या है कि अपॉर्चुनिटी कॉस्ट जो रिप्रेजेंट करती है पोटेंशियल बेनिफिट्स को एन इंडिविजुअल इन्वेस्टर और बिजनेस जो कि मिस कर देता है कोई अल्टरनेट को चूज़ करने पर एक दूसरे पे। यानी क्या होता है कि मान लेते हैं कि एक इन्वेस्टर को एक ए नाम से कोई एसेट चूज़ करनी थी, लेकिन वो चूज़ करता है बी को, तो उसके बाद जो नुकसान होता है उसको बोलते हैं अपॉर्चुनिटी कॉस्ट, राइट। इसके बाद आगे क्या किया जा सकता है, तो यहाँ पर सिंपल सी बात बताई, जैसे एयर इंडिया के कॉन्टेक्स्ट में गवर्नमेंट ने जो डिसइन्वेस्टमेंट पॉलिसी थी जहाँ पर कोई इन्वेस्टर ही नहीं था उस कॉन्टेक्स्ट में, तो ऐसी चीज़ें ना हो और इसको लेकर प्रॉपर एग्जीक्यूशन हो, इसका एनालिसिस भी किया जाए, मॉनिटरिंग किया जाए, ताकि इसके बेनिफिट्स को, इसके जो एक तरीके से कंसर्न उन सब चीज़ों का एवल्यूट किया जा सके और इम्प्लीमेंटेशन जो है उसको भी कहीं ना कहीं मॉनिटरिंग किया जाए। और इसमें कंपटीशन जो होना चाहिए वो सबके लिए इक्वल होना चाहिए ताकि कोई मोनोपोली ना हो, ये एक तरीके से कोई एक ही कंपनी एक ही व्यक्ति उसको परचेज ना करे, तो ये इंश्योर किया जाना चाहिए। इसके अलावा यहाँ पर ओबीसी को लेकर जो सुप्रीम कोर्ट की तरफ से क्लैरिफिकेशन था उसी चीज़ के बारे में यह आर्टिकल आप पढ़ भी लेना, मैं आपको ब्रीफ में बता दूं। सुप्रीम कोर्ट ने बोला था केवल इकोनॉमिक आधार पर ही आप ओबीसी को क्रीमी लेयर के अंदर नहीं कंसिडर कर सकते। वेरियस और भी इंडिकेटर्स हैं, जैसे किसी व्यक्ति तक एजुकेशन की एक्सेस कितनी है, जॉब्स की एक्सेस कितनी, इन सब चीज़ों के बेसिस पर भी रिजर्वेशन का एक बेस हो गया। यानी क्रीमी लेयर के कंसेप्ट के बारे में री डिफाइन किया गया। दूसरा एक चीज़ और इंश्योर करनी है कि अगर केवल इकोनॉमी के बेसिस पर रिजर्वेशन होगा तो ईडब्ल्यूएस और ओबीसी में डिफरेंस क्या होगा, ये भी कहीं ना कहीं कंसर्न था। इसके कॉन्टेक्स्ट में सुप्रीम कोर्ट ने क्लैरिफिकेशन दिया ओबीसी में क्रीमी लेयर के कंसेप्ट को लेकर, और केवल इकोनॉमिक बेसिस पर ही कंसीडर नहीं किया जाएगा एक पर्टिकुलर ओबीसी को रिजर्वेशन दिया गया। तो ये कुछ इन्फॉर्मेशन थी आज के The Hindu से। थैंक यू ऑल, जय हिंद।